Hello friends, welcome to ixamBee. I am Sushil Ragde, ex manager Reserve Bank of India. अभी रिसेंटली ना मुझे काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की क्वेरी आ रही है, क्योंकि अभी मैंने देखा ना पिछले तीन महीने में मेरा जो Telegram चैनल है नियर अबाउट फोर थाउजेंड स्टूडेंट्स ने ज्वाइन किया है और यूट्यूब चैनल जो है वो पिछले तीन महीने में नियर अबाउट चार पाँच हज़ार लोगों ने ज्वाइन किया है। तो ये जो नए स्टूडेंट्स हैं जो आ, मतलब अभी अभी ग्रेजुएट किए हैं या जो RBI की तैयारी करना चाहते हैं, इनके साइड से ना ये बहुत मुझे क्वेश्चन आ रहा है, इसलिए मैं उनके लिए वीडियो बना रहा हूँ। जिनको इनके बारे में इसके बारे में पता है, ये टॉपिक के बारे में, वो ये वीडियो मतलब उनके मन पे डिपेंड है, आप देखना चाहते हो तो देख भी सकते हैं, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हैं। कोई नया यहाँ पे मैं चीज़ नहीं बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं कि ये जो डाउट है ना बहुत लोगों के दिमाग में रहता है कि सर एक तो सबसे पहले ना ये नॉर्मल वर्ड एक्चुअली मैं खुद मुझे ये वर्ड अच्छा नहीं लगता है। बहुत लोग मुझे बोलते हैं कि सर मैं नॉर्मल बीए हूँ, मैं नॉर्मल बीकॉम हूँ, नॉर्मल बीएससी है। किसी ने ऐसी डिग्री दी नहीं है किसी को, नॉर्मल बीए नॉर्मल बीकॉम। ये मैं क्योंकि जब मैं वन ऑन वन स्टूडेंट से डिस्कस करता हूँ, हमारे यहाँ पे जो एक्सक्लूसिव कोर्स है ना उसमें वन ऑन वन डिस्कशन होता है, स्टूडेंट मुझसे इसी वर्ड से स्टार्ट करते, सर मैं नॉर्मल बीए ग्रेजुएट हूँ। मैंने कहा है देखो सबसे पहले ना हमें खुद पे भरोसा होना चाहिए कि, और अगर हम स्टार्ट ही ऐसे करेंगे निगेटिव टोन पे कि मैं नॉर्मल हूँ, बाकी लोग बहुत ज़बरदस्त है, ऐसा कुछ नहीं होता। तो इसलिए ऐसे जो वर्ड्स है ये यहाँ पे यूज़ नहीं करना चाहिए। मैंने इसलिए यूज़ किया है कि आपको मैं ये समझा सकूँ कि ऐसा कोई नहीं है। आपने देखा होगा कि बीए वाले लोग I S I P S भी बनते हैं, अभी ट्वेल्थ फेल भी मूवी आया है, फेल वाले लोग भी I S I P S बन सकते हैं। तो ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले हमें खुद पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए। बाकी लोग हमें कुछ भी कहे लेकिन हमारा अगर खुद पे भरोसा नहीं रहेगा तो हम आगे कुछ कर नहीं सकते। मैं इसका सिर्फ ये मैं यहाँ पे बताने वाला नहीं, मैं इसका आपको डेटा भी दिखाऊंगा कि ऐसे जो लोग हैं ये बैकग्राउंड के लोग हैं वो सेलेक्ट होते हैं नहीं होते हैं, क्या है कुछ नहीं, सारा मैं यहाँ पे बताऊंगा। और एलिजिबिलिटी के बारे में भी बहुत क्वेरी आती है कि सर मैंने इग्नू से किया है, अभी महाराष्ट्र में वाईसीएम करके एक फेमस यूनिवर्सिटी है यशवंतराव चव्हाण मुक्त विद्यापीठ, वहाँ से लोगों ने किया है, तो वो भी लोगों के दिमाग में डर रहता है सर मुझे इतना परसेंटेज है। तो ये ऐसे स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे मैं आपको उस बारे में क्लैरिटी देना चाहता हूँ। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये हमारा इस साल का रिजल्ट है, सेवेंटी हमारे रिजल्ट्स आए, जेन्युइन रिजल्ट्स है। टाइम्स ऑफ इंडिया के फ्रंट पेज पे ये न्यूज़ छपा है। अगर किसी ने ऐसा प्रिंट किया है तो मुझे बताइए। कुछ इंस्टीट्यूट ने डिजिटल प्लेटफॉर्म पे रिजल्ट भी पब्लिश किया था, बाद में निकाल भी दिया, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये अब से नहीं, हम पहले से ऐसे करते आ रहे हैं क्योंकि ये हमारे सारे जेन्युइन रिजल्ट है। अगर आप NABARD ग्रेड ए की तैयारी कर रहे हैं तो आप अगर इंटरव्यू का गाइडेंस लेना चाहते हैं तो यहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हैं। तो चलो अभी आते हैं कि ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का नोटिफिकेशन है, उससे मैं लेके ये आपको ये समझाऊंगा कि क्या है, यहाँ पे क्या लिखा है आपको। ग्रेजुएशन इन एनी डिसिप्लिन, देखो बेसिक रिक्वायरमेंट है। अगर आप देखेंगे ना SEBI, SEBI जो ऑर्गेनाइजेशन है वो जो plain BA BCom BSc है उनको अलाउ नहीं करता है। सबसे पहले हमें ये जानना है, SEBI को plain BA BCom BSc लोग नहीं चाहिए, क्लियरली उन्होंने पहले ही बोल दिया है। RBI का ऐसा नहीं है। एनी ग्रेजुएट, मैंने यहाँ पे म्यूजिक के स्टूडेंट्स भी देखे जिन्होंने म्यूजिक में ग्रेजुएशन किया है, जिन्होंने स्पोर्ट्स में ग्रेजुएशन किया है, ऐसे भी लोग देखे कि जो फाइनल मुझे याद नहीं पिछले दस साल में एक कोई हुआ होगा ऐसे ऑड बैकग्राउंड से, अदरवाइज इंटरव्यू तक लोग पहुंचे हुए हैं। ये एक्सट्रीम एग्जांपल मैंने दिया, एनी ग्रेजुएट यहाँ पे चलेगा, ठीक है। यहाँ पर सिक्सटी परसेंट मार्क्स यहाँ पर एग्रीगेट होने चाहिए। एग्रीगेट, एग्रीगेट मतलब अगर आपका सिक्स सेमेस्टर का एग्जाम है तो सिक्स यानी कि तीन साल का, अगर किसी का चार साल का है तो एट सेमेस्टर का, ये एग्रीगेट होना चाहिए। किसी एक सेमेस्टर में पचास परसेंट, दूसरे में एट्टी परसेंट, किसी में फोर्टी परसेंट, दूसरे में नाइन्टी परसेंट चलेगा, एग्रीगेट होना चाहिए। कुछ कुछ लोगों को ये एवरी सेमेस्टर में लगता है, क्योंकि मैं इसलिए ये बताता हूँ क्योंकि मुझे इतनी सारी क्वेरीज आती है इसलिए मैं बता रहा हूँ। ऐसा नहीं कि कुछ कुछ सपना आया और मैं उससे बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है। लोग ऐसे सवाल मुझे पूछते हैं, उनके लिए ये वीडियो। अगर आपको अभी भी लग रहा है आपके लिए नहीं है तो आप ये वीडियो बीच में छोड़ सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो क्राइटेरिया है ये यू आर के लिए है, ई डब्ल्यू एस के लिए है, ठीक है, एंड ओ बी सी के लिए है। और यहाँ पर एक बात यह है कि बहुत लोगों को ये पता नहीं होता है कि सिर्फ ग्रेजुएशन में सिक्सटी नहीं तो लोग छोड़ देते हैं। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो 55% होगा तो भी यहाँ पर चलेगा, ठीक है, 55% होगा तो चलेगा। और यहाँ पर S C S T, P W D जो कैंडिडेट है उनके लिए परसेंटेज का कोई यहाँ पर क्राइटेरिया नहीं है। और यहाँ पर किसी ने अगर इग्नू से या किसी भी ओपन यूनिवर्सिटी से जो रिकॉग्नाइज्ड है वहाँ से अगर ग्रेजुएशन किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, तो वो भी यहाँ पर एलिजिबल है। बहुत लोगों को लगता है कि मैंने ओपन यूनिवर्सिटी से किया है तो वो एलिजिबल नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और यहाँ पर कुछ सीए स्टूडेंट्स का भी क्वेरी आता है क्योंकि 60% मार्क्स सीए में मिलना बहुत मुश्किल है, लेकिन RBI ने ये क्लैरिफाई किया है कि सीए जो डिग्री है वो पोस्ट ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट मानी जाएगी, यानी कि सीए जो स्टूडेंट्स है उनको एग्रीगेट 55 मार्क्स यहाँ पर मिलने चाहिए। तो अभी यहाँ पे मुझे आइडिया नहीं कि एग्जैक्टली आप सीए के एग्रीगेट मार्क्स कैसे निकालेंगे, आपका सीपीटी इंटरमीडिएट जो होता है वो सारा लेवल लेके निकालेंगे। आप अपनी जो बॉडी है उनको पूछ सकते हैं कि अगर मुझे कहीं जो सीए की बॉडी है आईसीएआई, उनको पूछ सकते हैं कि अगर मुझे एग्रीगेट्स मार्क्स बताने हैं तो क्या-क्या सब्जेक्ट यहाँ पे इंक्लूड करना पड़ेगा। अदरवाइज ये 55% का क्राइटेरिया भी बहुत कम लोग सीए लोगों को पता है, इसलिए सीए लोग यहाँ पे अप्लाई नहीं करते क्योंकि उनको लगता है मुझे 60% चाहिए और आपको पता है 60% से ज़्यादा होगा तो वो टॉपर्स में आ जाएंगे, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पर एजुकेशन के बारे में क्लैरिटी यहाँ पे फुलफिल कर दी है, बता दी है। और ये जो डेट होती है, देखो यहाँ पे और एक सवाल आता है कि ये जो डेट है, मतलब कुछ लोगों को क्या होता है कि डिग्री नहीं मिलती है, तो आपका रिजल्ट इस डेट से पहले, यानी कि अगर अगले साल ये फर्स्ट मई 2024 होगा तो आपका जो रिजल्ट है, फाइनल रिजल्ट, वो इसके पहले आना चाहिए। डिग्री आपको बाद में कभी भी मिले चलेगा, लेकिन कभी-कभी प्रोविजनल डिग्री लेना ज़रूरी है। वो प्रोविजनल डिग्री बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ प्रोवाइड करती है। तो ये जो डाउट है आपके मन में अभी ये नहीं रहेगा। और अभी मैं ये भी बता देता हूँ कि हमारे जो 70 स्टूडेंट हुए थे उनका बैकग्राउंड जो था वो कौन-कौन से एजुकेशनल एरिया से था, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ग्रेजुएशन ये टोटल 70 लोगों का डेटा है। यहाँ पर मैक्सिमम इंजीनियर्स है, क्योंकि आपको पता है इंजीनियरिंग करने के बाद जो कंप्यूटर साइंस में होते हैं मोस्टली वो IT में चले जाते हैं, अदरवाइज बाकी सारे लोग मोस्टली गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं। तो जो टोटल 70 लोग हैं इसमें 67% यानी कि 47 लोग इंजीनियर्स हैं, और ये प्लेन इंजीनियर्स के बात करो बी या बी टेक। उसके बाद कॉमर्स के 11 स्टूडेंट हैं, काफ़ी अच्छा नंबर है। आर्ट्स के 5 स्टूडेंट हैं और साइंस के यहाँ पे 7 स्टूडेंट हैं। ये ग्रेजुएट लोगों का प्रोफाइल है। इसमें से कुछ लोगों ने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, ठीक है। तो इसमें से अगर आप देखेंगे तो सीए यहाँ पे 2 है। देखो मतलब इतना सीए आपको पता है बहुत डिफिकल्ट एग्जाम होता है, लेकिन बहुत सारे जो सीए उनको पता ही नहीं है कि ऐसा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है। और दूसरी बात है सीए लोगों को प्रीलिम जो है phase one quant English reasoning, यहाँ पे वो उनको डिफिकल्टी आती है। मैंने देखा है अगर सीए अगर फेज़ 2 देता है तो वहाँ पे उनका सिलेक्शन का रेशो बहुत हाई हो जाता है, नियर अबाउट 60-70% सीए जो है वो फेज़ 2 क्रैक करके आगे जाते हैं, और आगे जाने के बाद भी 50% से ज़्यादा सिलेक्शन रेशो होता है फेज़ 2 से इंटरव्यू निकालने का। तो इस बार 2 स्टूडेंट थे, मुझे याद है लास्ट टाइम हमारे 4 स्टूडेंट थे सीए वाले जिन्होंने फाइनल एग्जाम क्लियर किया था। एमएससी वाले 2 हैं, एमकॉम के 2 हैं, एमबीए वाले 4 हैं। इस बार एमबीए का नंबर थोड़ा कम है। उसके बाद एमटेक के 3 हैं, एमए का 1 है और सीएफए 1 है। सीएफए भी बहुत सारी कंट्रीज में पोस्ट ग्रेजुएशन इक्विवेलेंट माना जाता है। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी डाउट यहाँ पे नहीं आना चाहिए। अगर आपको RBI Grade B का प्रिपरेशन करना है तो जनरल अवेयरनेस, और यही जनरल अवेयरनेस का फायदा आपको ईएसआई में भी होता है, फाइनेंस में भी होता है, इंग्लिश के एसे में भी होता है, एंड फाइनली इंटर में भी होता है। तो इसलिए हमारा जो जनरल अवेयरनेस का कैप्सूल है या उसको आप पीडीएफ फाइल कहिए, ये सबसे मतलब हम क्या कहते हैं कि कन्वीनियंट वे में हम स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करते हैं। देखो ये मंथ वाइज है, अब अगर आप दिसंबर के यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको 3 फॉर्मेट में मिलेगा। मंथली फॉर्मेट में एक बड़ी फाइल मिलेगी, या वीकली फॉर्मेट में महीने में 4 वीक होते हैं जनरली, तो उसके 4 वीक के अलग-अलग फाइल, या अगर आपको डेली आदत है पढ़ने की तो आप डेली भी पढ़ सकते हैं। तो वो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ये रेफर करते हैं। जो लोग जॉब में है वो संडे टू संडे रेफर करते हैं, और जिनको मतलब डेली नहीं पढ़ना है, बस मंथ में एक बार लेके 3-4 दिन में वो कवर करेंगे, वो स्टूडेंट इस तरीके से करते हैं। तो ये एक बार देखिए, ये फ्री में अवेलेबल है, इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। और अभी मैं क्या कर रहा हूँ, अभी मैं जो फेज़ 1 का पेपर है जीए का, उसका मैं एनालिसिस कर रहा हूँ। अभी 2 साल का एनालिसिस हो चुका है, उसका लिंक मैं डाल देता हूँ यहाँ पर कमेंट सेक्शन में। और कल मैं 2022 का जो एक शिफ्ट है उसका एनालिसिस मैं करूँगा, वो आप देख लीजिए, आपके प्रिपरेशन में आपको उसकी बहुत हेल्प होगी। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.